केम्सी कैंसर संस्थान केम्सी हेल्थ सिटी बागपत रोड मेरट उत्री भारत का आधुनिक्तम एवं अत्यांत सुरक्षित रोबोटिक रेडियो थेरेपी वाइटल बीम जो साइबर नाइफ की तुलना में एकदम सहीव सुरक्षित है रेपिट आर्क से सुसर्जित संस्थान 24 इन्टु 7 हर प्रकार के कैंसर के आउपरेशन क्यूमो थरैपी और प्रतेग प्रकार की रेडियो थरैपी पर रेडियो सर्जरी उपलब्ध है कैंसर को पहचानने के लिए आधुनिक तम पैट सिटी उचित शुल्क पर उपलब्ध है दस साल में बने गहरे गड़े अब सड़क को खा चुके हैं ममाना रोड एस्थित एफाइटी के सामने से कई कॉलोनियों तक जाने वाले इस मार्क पर अब यहे तलाशना मुश्किल हो गया है कि इसमें सड़क कहा है बरसात के दिनों में और बुरा हाल हो जाता है जब यहे पता नहीं चल पाता कि सड़क कहा है जो कम गहरे गड़े हैं उसमें से ही वहान निकालना रहगिरों की मजबूरी बन गया है किष्णा लोक समेत इस सड़क पर बसी कलोनिय के लोगों ने कई मरतबा परशाशनिक अफसरों के दरवाजे खट खटाए मंत्रे, सांसद वे विधायकों से इसे बनवाने की गोहार भी लगाई लेकिन यह नकार खाने में किसी तूती के समान ही रही अब कलोनी वास्यों ने रविवार को इखटा होकर आंदोलन का बिगुर बजाने का फैसला लिया है इन लोगों का कहना है कि अधिस समय रहते पर शाशन वे जिम्मेदार विभाग ने इस सड़क का निर्मार नहीं किया तो उन्हें मजबूरी में कोई सक्त करदम उठाना होगा दरसल मवाना रोट पर FIT कॉलिज के सामने से होकर गुजरने वाली सड़क कई कॉलोनिय के लोगों के लिए मवाना रोट पर आने का एक मात्र विकल्ब है फर्स्ट बैड डॉट टीवी ने सड़क की दुर्दशा को कुछ इस तरह से अपने केमरे में क्याद किया है पहले वह देखे है बीत दिवस यहां अंदोलन की रूप रिखा तै करने के लिए इकटा हुए परिशान लोगों से जब फर्स्ट बाइड डॉट टीवी ने वार्था की तो उन्होंने यह कहा पर कॉलोनी मवाना रोड मेरट से आज हम सब लोग यहां पर प्रदर्सन करने के लिए इसलिए इकटा हुए हैं कि पिछले आठ से दस साल से पूरा संगर्स किया जा रहा है सिरफ एक रोड को बनवाने के लिए यहां पर कम से कम पूरे मेरट के कॉलेज की स्कूलों की कम से कम 20-25 बसें सुबा और शाम में निकलती है एक FIT कॉलेज यहां पर सबसे बड़ा एजुकेशन सेंटर हब है जहां पर प्रती दिन एक्जाम होते हैं और प्रती दिन कम से कम 10-12 कॉलनियों के लोग और 4-5 गाउं इस रोड पे जुड़े हुए हैं और इस रोड की इतनी आलत नाजूक है कि कोई पैदल भी नहीं चल सकता रोज लोग यहां पर गाहल होते हैं उनके स्कूटर गिरते हैं गाडिया तूटती हैं पर किसी तरह की कोई सुनवाई नहीं है पिछले 5 साल से तो सहर के MP से विदायक से MDA में और नगर निगम सब जगापे हर तरह से लोग इकटे हो के 10-12 बार, 15 बार, 20 अनगिनत बार जा चुके हैं पर किसी तरह की कोई भी विवस्ता, यहां पे किसी तरह की सफाई की विवस्ता नहीं है रोड बनने की विवस्ता नहीं है सबी लोग पूरी तरीके से परिशान है उसके साथ में यहां पर हाईवे बना है हाईवे के लिए जो लिंक रोड है इस कॉलनी के लिए वो भी प्रवाइड नहीं की गई है और जहां हाईवे पर हम लोग चड़ते हैं वहां भी बड़े बड़े लाइटों के लिए पॉल लगाने के लिए खड़े खोद के छोड़ दिये गए हैं इसलिए सबी लोग पूरे तरह से परिशान हैं पूरा वेपारी वर्ग यहां पे रहता है कम से कम जितने भी कॉलनिया हैं सब के अंदर सब नोकरी पेसा लोग हैं जो सूबह जाते हैं शाम को आते हैं इसलिए वहिकल बहुत जादा जल्च और लोग पूरे तरीके से परिशान हैं बच्चों से लेके बजुर्गों तक दन्यवादा सर आगे रणनीती यह होगी यदि इसी तरह से हमारी किसी कहीं पे भी सुनवाई नहीं सुनी जाती है तो हमारे पास एक्सप्रेस वे हैं हम कोशिस करेंगे कि पहले तो सरकार को चेताया जाए परसासन को चेताया जाए आप लोगों के माध्यम से यदि वो नहीं चेथते हैं तो फिर रोड बंद करने के अलावा हमारे पास कोई option बचता नहीं है तो हाईवे पे हमें बैठना पड़ेगा परदर्सन करना पड़ेगा क्योंकि हम यह सोचते हैं कि जो हमारे बच्चे हैं बुजूर के महिलाएं हैं उनकी जो जिंदगी है वो कहीं ज्यादा कीमती है इन सब चीजों से इसलिए रोड का निर्मान कराया जाए हमारी पूरे परसासन से आप जोड़ के रिक्वेस्ट है विदायक से रिक्वेस्ट है MLA साब से request है MDA से request है कि हमारी 800 मिटर की रोड जो पिछले 10 साल से तूटी भी पड़ी है इसमें निर्मान कारे करा है दन्यवाद कृष्णा लोग कालोनी का जिनला सिग्रेटी हूँ यहां मैं 2010 से आया हुआ हूँ 2009 में सड़क बनी थी उसके बाद कोई भी सड़क नहीं बनी है कबसे इतने गड़े हैं लोग परिशान हो रहे हैं गिर रहे हैं मर रहे हैं चोटिल हो रहे हैं उसके बाद 2018 से हम लोग लगातार प्रियास कर रहे हैं DM साब के आप्लीकेशन दी MDA को अप्लीकेशन दी कमिशनर साब को दी विधायक जी को दी शांसर जी को दी लेकिन कोई सुनवाई नहीं हुई है उसमें भी कोई शंसोधन नहीं हो रहा है हमारा अंदरोध यही है कि इस सड़क को बनाया जाए ताकि जो है ना लोग परिशानियों से बस सकें इस सड़क पर लगबग आफ से दस बहुत ही बुरे हालाथ पर चल रही है मनोश पाठर क्रिश्नलोक कालोनी उपाध्ययत्थूम है यह रोड बहुत बुरे हालाथ पर चल रही है यह रोड जो है जल्द ही कोई ऐसा आवागमन में ऐसा व्यक्तिक गर्वाँ और उसके ब्रत्त हो गई क्योंकि हर ज़दा हर ज़दा जहां जहां हमें लोगों को अप्लिकेशन देनी थी हम लोगों दे दिया है क्यों भी व्यक्ति कोई भी प्रशाजन का कर्मचारी अधिकारी इस पर ध्यान नहीं दे रहा है तो हम आप से यही आपके माध्यम से प्रेड़े आवागमन हो रहा है साथ आट कालोनी है जिनका हमने ब्योरा आपको दे दिया है आज कल अगर देखा जाए मैं सनोज तोमर रादा कुछ कलोनी आज कल आप गाउं में जाएंगे तो रोडों की आहलात इतनी अच्छी हैं बहुत सब कुछ अच्छा है और हम मेर इसका फिरी वगश्ता एक प्रसेंट की भी कोई वगश्ता नहीं है अगर बात करें यहां पे जो एज बच्चे पेपर देने के लिए आते हैं और बीड होती है इतनी जादा होती है और देखो तो रास्ता इतना है कि गाउं से गए गुजरे हालात है और पानी अगर यहां होता है तब तो तालाव जैसे ना जा रहे होते हैं चोट इतनी यहां पर लगती है जो वाइक से गिरते हैं बच्चे कोई भी आता जाता है तो मैं तो कहता हूं कि यह बहुत ही ज्यादा हालात बत्तर है पर सासन को चीज को देखना जाए इस अपडेट में फिलाल इतना ही आ कर प्रूण घ्ट तवस्कार